हेलो welcome back friends, मैं Harshad Ahlawat आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देखिए दोस्तों, देश में बैंकिंग सेक्टर युवाओं की पहली पसंद है, जिसमें भर्ती के लिए प्रतिवर्ष लाखों उम्मीदवार आवेदन करते हैं। जब हम प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के बारे में बात करते हैं तो यह बैंकिंग क्षेत्र की सबसे प्रतिष्ठित पोस्टों में से एक है। बैंक Po परीक्षा के लिए प्रतियोगिता बहुत टफ होती है, तो Po परीक्षा में सफलता प्राप्त करना कोई आसान बात नहीं है, पर अगर पूर्ण समर्पण से किसी भी लक्ष्य के लिए प्रयास किया जाता है तो सफलता अवश्य प्राप्त होती है। हर साल बैंक Po परीक्षा जैसे I B P S P O, S B I P O, I B P S R R B P O आदि बड़ी भर्ती सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में प्रोबेशनरी ऑफिसर के चयन के लिए आयोजित की जाती है। वेतन और प्रोफाइल के कारण बैंक Po एक आकर्षक नौकरी है। यदि आपका उद्देश्य एक प्रोबेशनरी ऑफिसर बनना है तो इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी के बारे में बताएंगे जिससे आप फर्स्ट अटेम्प्ट में S B I P O crack कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, किसी भी भर्ती में सफल होने के लिए सबसे ज़रूरी बात होती है परीक्षा पैटर्न को समझना। तो देखिए, सबसे पहले हम बैंक Po परीक्षाओं के लिए परीक्षा पैटर्न समझेंगे। ठीक है, तो अगर देखिए हम आई बी पी एस और sbi po के लिए परीक्षा पैटर्न की बात करते हैं तो देखिए रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड आपसे 45 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि 60 नंबर के होते हैं। ठीक है, एक सेकंड पे इंग्लिश लैंग्वेज। ठीक है, सेकंड इंग्लिश लैंग्वेज में आपके 35 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि आपके 40 नंबर के होते हैं। ठीक है, डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन में 35 क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे जो कि 60 नंबर के होते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से आपके जनरल इकोनॉमी बैंकिंग अवेयरनेस में 40 क्वेश्चन होते हैं जो कि आपके 40 नंबर के होते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपसे 155 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि आपके मैक्सिमम मार्क्स 200 नंबर्स के होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका परीक्षा पैटर्न है। तो इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि sbi po मुख्य परीक्षा में क्रम से 25 अंक और 50 अंकों की इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर डिस्क्रिप्टिव होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको चारों टॉपिक्स पर इजीली कवर करना आसान हो जाता है जब आप पहले परीक्षा पैटर्न को समझते हैं और उसके बाद अपना तैयारी करना शुरू करते हैं। ठीक है, तो मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जो कि आप बैंक Po परीक्षा पहली ही बार में क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए, अगर आप बैंकिंग परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं तो आप पहली बार में बैंक Po परीक्षा में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, वो कैसे, वो आपको एक स्ट्रेटजी बताने जा रहे हैं हम, जो कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के रूप में भर्ती होने के लिए तैयार हो सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि परीक्षा पैटर्न और पाठ्यक्रम। तो देखिए, बैंक Po परीक्षा की तैयारी शुरू करने के लिए बैंक Po पाठ्यक्रम के बारे में जानना महत्वपूर्ण है। IBPS PO, SBI PO syllabus को जानने से आपको यह पता लगाने में मदद मिलेगी कि आपको कहाँ से शुरू करना है, आपको किन विषयों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बैंक Po परीक्षा पैटर्न और syllabus को जानने से आपको आईबीपीएस PO परीक्षा 2020 के लिए अपनी रणनीति को अंतिम रूप देने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट पॉइंट, सबसे पहले उचित बुक्स का चुनाव करें। तो देखिए, अगर आप बैंक Po 2020 परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे ज़रूरी होता है कि आप उचित बुक्स का चयन करें। इसीलिए पहले मार्केट में उपलब्ध अध्ययन सामग्री की जांच कर लें, फिर उसका प्रयोग करें। इस संबंध में आप गूगल की या इंटरनेट से मदद ले सकते हैं, जो कि आपको बेहतर बुक्स ढूंढने में मदद करेगा। नंबर थ्री पॉइंट है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का उपयोग करें। तो देखिए, आज के समय में इंटरनेट से जानकारी प्राप्त करना बहुत आसान है और दुनिया भर का ज्ञान उसमें उपलब्ध है। सरकारी बैंक परीक्षाओं की अध्ययन सामग्री के पीडीएफ लेकर या मॉक टेस्ट से आप ऑनलाइन तैयारी कर सकते हैं, जो कि आप घर बैठे इन ऑनलाइन संस्थानों से जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको चयन करना होगा कि आप कहाँ तैयारी करना चाहते हैं। नेक्स्ट है point, video course online live class. तो देखिए, बैंक Po भर्ती 2020 के लिए आपको ऑनलाइन लाइव क्लासेस बहुत मददगार साबित हो सकती हैं। ठीक है, जो कि अच्छे प्लेटफॉर्म की लाइव क्लासेस होनी चाहिए। तो सबसे पहले आप चयन कीजिए कि आप किस संस्था का ऑनलाइन कोर्स लेना चाहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है मॉक टेस्ट का नियमित अभ्यास करना। तो देखिए, अगर आप आगामी परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो नियमित रूप से मॉक टेस्ट देने का प्रयास करें, क्योंकि किसी भी परीक्षा में सफल होने के लिए मॉक टेस्ट एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इससे आप परीक्षा के अनुरूप खुद को तैयार कर सकते हैं और समय के अनुसार प्रश्नों को हल करने के लिए खुद को ढाल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है अपना मूल्यांकन खुद करें। देखिए, अगर आप खुद से तैयारी कर रहे हैं तो आपको अपना मूल्यांकन खुद करना होगा कि आपको तैयारी का स्तर क्या है आपकी तैयारी का, क्योंकि आपके कमज़ोर विषय कौन से हैं और आपको अधिक मेहनत करने की आवश्यकता है, तभी आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो अपने अंदर आपको खुद एनालिसिस करना होगा कि आपके अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं है। ठीक है, कोई नहीं बताएगा आपको।
नेक्स्ट है अपना आत्मविश्वास बढ़ाएं। देखिए, अगर आप इन परीक्षाओं में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले खुद पर विश्वास करना सीखें। जब खुद पर विश्वास होगा तो बेहतर प्रदर्शन कर सकेंगे। साथ ही साक्षात्कार के लिए आत्मविश्वास होना बहुत आवश्यक है। यदि आप मेहनत कर रहे हैं तो उसके साथ खुद पर विश्वास भी रखिए। यह विश्वास रखें कि आपसे कोई भी आपका लक्ष्य नहीं छीन सकता। अपने आस पास मौजूद नकारात्मक ऊर्जा को बाहर निकाल कर फेंक दीजिए। नेक्स्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट। तो देखिए, समय प्रबंधन बैंकिंग परीक्षा को देखते हुए बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। I B P S P O, S B I P O परीक्षा में कुल 120 मिनट का समय निर्धारित किया गया है, जिसमें 155 प्रश्न पूछे जाते हैं। वहीं अगर ऐसे में आप बिना समय प्रबंधन के परीक्षा में बैठते हैं तो आपको मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। तो प्रश्नों को जल्दी कैसे पढ़ें और उसे हल कैसे करें, इसके लिए आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको कोई क्वेश्चन या डाउट्स है तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।